दोस्तों ये है मेरे पास eureka Forbes का एक्टिव क्लीन कॉम्पैक्ट 700 वाट वाला एक Vacuum Cleaner और जिसका मॉडल नंबर आपको स्क्रीन पे शो हो रहा होगा। लेकिन इसमें हमको एक प्रीमियम फीचर मिल जाता है जो कि इस वाले प्राइस पॉइंट पे हमको जनरली देखने को नहीं मिलता, जो कि सक्शन और ब्लोअर वाला फीचर है। और इसको मैं लगभग दो साल से यूज़ कर रहा हूँ। इस वाले वीडियो में मैं बेसिकली सब कुछ कवर करने वाला हूँ, जैसे कि इस वाले Vacuum Cleaner का जो लॉन्ग टर्म रिव्यू है, प्लस एक Vacuum Cleaner को बाय करने से पहले आपको कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए, उन सभी चीज़ के बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, ताकि आप लोग अपने अकॉर्डिंग अपने लिए एक बेस्ट Vacuum Cleaner बाय कर पाएँ। लेकिन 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 वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ये वीडियो किसी भी ब्रांड से स्पॉन्सर नहीं है, तो जितने भी थॉट्स हैं, ओपिनियन है, वो मेरे खुद के हैं, पर्सनल हैं। ओके, तो फिर यहाँ पे ये है Vacuum Cleaner और बेसिकली ये एक यहाँ पे हैंड हेल्ड Vacuum Cleaner है। इसका मतलब ये होता है कि आप लोग इसको आराम से उठा सकते हैं क्योंकि काफ़ी हल्का होता है, मतलब क्लीनिंग मतलब करते समय। और बाकी और भी टाइप्स के Vacuum Cleaner होते हैं, उसके बारे में हम थोड़ा आगे बात करेंगे। इसका जो वेट है वो सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे 1.34 केजी है और ये काफ़ी ज़्यादा एक लाइट वेट Vacuum Cleaner है। और अगर इसकी बिल्ड की बात करें तो फिर ये कंप्लीट एक प्लास्टिक मटेरियल से बना हुआ है, लेकिन यहाँ पे काफ़ी प्रीमियम टच फील आता है। जैसे कि यहाँ पे आपको कंप्लीट ग्लॉसी फिनिश देखने को मिल जाएगी, प्लस यहाँ पे आपको मल्टी कलर डिज़ाइन देखने को मिल जाती है। जैसे कि जो फ्रंट साइड है वो थोड़ा सा रेड कलर का है और जो बीच में है वो आपको थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक का बना हुआ है, जिसके थ्रू आप लोग देख सकते हैं कि फिल्टर जो लगा हुआ है अंदर वो भी आपको यहाँ पे दिख जाएगा। और यहाँ पे पीछे साइड आपको एक मतलब ब्लैक कलर का आपको मटेरियल देखने को मिल जाता है, जो कि मतलब अगर इसका लुक एंड डिज़ाइन देखा जाए तो काफ़ी बढ़िया है। अगर इसके टॉप पे देखा जाए तो फिर आपको यहाँ पे एक स्विच ऑन ऑफ वाला एक आपको जो पावर बटन होता है वो आपको देखने को मिल जाता है। प्लस उसी के साइड में आप लोग देखिए आपको एक रेड कलर का एक और आपको बटन देखने को मिल जाएगा। इसको आप लोग जैसे ही स्लाइड मतलब करेंगे तो फिर ये जो सेक्शन है ये ओपन हो जाता है। तो यहाँ से आप लोग आराम से ये फिल्टर जो है इसको निकाल सकते हैं, उसको क्लीन कर सकते हैं। और हाँ, इस वाले फिल्टर के बारे में मैं थोड़ा सा बता देना चाहता हूँ कि आप लोग चाहे तो उसको वॉश भी कर पाएंगे, और लेकिन इस जब ये पूरा सूख जाए तो ही इसके अंदर इंसर्ट कीजिए, क्योंकि याला जो Vacuum Cleaner है कोई भी वेट Vacuum Cleaner नहीं है, ये एक ड्राई Vacuum Cleaner है। मतलब ये सूखी चीज़ों को ही खाली सक करता है, कोई भी आ, मतलब जितनी गीली चीज़ें होती है, मतलब जिसमें पानी होता है वो चीज़ें आप लोग इससे सक मत कीजिएगा। अगर यहाँ पे इसके वायर की लेंथ की बात करें तो ये अराउंड आपको कुछ 10 फीट के आसपास आपको देखने को मिल जाता है, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी सही है। अगर यहाँ पे इन the box content की बात करें तो फिर आपको एक यहाँ पे फ्लेक्सिबल हॉस पाइप आपको एक देखने को मिल जाता है। जो एक्सटेंशन ट्यूब है वो आपको देखने को मिल जाएंगी, बेसिकली यहाँ पे दो हैं। बाकी आपको एक floor cum carpet cleaner brush आपको देखने को मिल जाता है और आपको कुछ और मटेरियल देखने को मिल जाएंगे जिसके थ्रू आप लोग अच्छी खासी यहाँ पे क्लीनिंग कर सकते हैं। और मैं आपको वीडियो में आगे सबको दिखाऊंगा। अगर यहाँ पे इसके वर्किंग की बात करें तो फिर यहाँ पे जो मोटर है ये आपको 700 वॉट का देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा पावर एफिशिएंट है। और ये 15.5 के पी ए सक्शन प्रेशर के साथ में आता है। मतलब देखिए ये केपीए जो है ये मतलब जितना ज़्यादा होगा उतनी ही ज़्यादा दम से ये Vacuum Cleaner किसी भी चीज़ को अंदर की तरफ घसीटेगा। तो ये जितना ज़्यादा होता है उतना ही ज़्यादा बढ़िया होता है। और वैसे इस वाले Vacuum Cleaner की मैं बात करूँ तो फिर आपको ठीक ठाक सा मिलता है, बहुत ज़्यादा ख़राब भी नहीं, बहुत ज़्यादा अच्छा भी नहीं है। प्लस यहाँ पे आपको इसमें 82 डीबी यानी कि डेसिबल जो नॉइस लेवल है वो आपको देखने को मिल जाता है। मतलब ये थोड़ा सा ज़्यादा नॉइजी है, जैसे कि आप लोग खुद ही देख लीजिए इसकी आवाज़। अगर यहाँ पे ये जो दो एक्सटेंशन ट्यूब जो मिली हमको, इसकी अगर लेंथ की बात करें, वैसे तो आपको दोनों एक ही साइज़ की मिलती हैं, इसकी लेंथ कुछ आपको इतनी देखने को मिल जाएगी। और अगर यहाँ पे जो फ्लेक्सिबल हॉस पाइप है इसको अगर देखा जाए तो इसकी लेंथ आपको कुछ इतनी देखने को मिल जाती है। लेकिन हाँ, आपको एक और चीज़ पता होनी चाहिए कि आप चाहे तो ये जो फ्लेक्सिबल हॉस पाइप है इसका आप लोग याला सेक्शन कुछ इस तरीकों से आप लोग यहाँ पे खोल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे ये जो दो एक्सटेंशन ट्यूब्स हैं इसको आप लोग यहाँ पे इसी से यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं। और इसकी अगर यहाँ पे टोटल लेंथ अगर देखी जाए तो फिर आपको अराउंड कुछ इतनी देखने को मिल जाती है, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी ज़्यादा सही है। ओके, तो फिर अब हम लोग यहाँ पे क्लीनिंग करके देखते हैं कि यहाँ पे ये कैसा काम करता है। ओके, तो फिर आप लोगों ने देख लिया होगा कि यहाँ पे ये कैसा क्लीन कर रहा है। मेरे हिसाब से तो ये मतलब अगर प्राइस रेंज के हिसाब से देखा जाए तो काफ़ी सही ये काम कर रहा है। मतलब चाहे तो आप लोग कॉर्नर्स हो गए या तो फ्लोर्स हो गए या तो कारपेट हो गई, आप लोग कुछ भी चाहे मतलब जैसे कि जो विंडो का जो कॉर्नर होता है वो भी आप लोग यहाँ पे आराम से यहाँ पे क्लीन कर सकते हैं। आपको यहाँ पे सभी जो नेसेसरी जो एसेसरीज होती हैं वो आपको इन the box में ही देखने को मिल जाती हैं। और ये काम भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया कर रहा है, जैसे कि जो इसका सक्शन और जो ब्लोअर वाला जो फीचर है वो काफ़ी ज़्यादा सही काम करता है, जैसे कि आप लोगों ने देख ही लिया है। और आप लोग चाहे तो इससे अपना पीसी लैपटॉप हो गया या तो कार हो गई, वो भी आप लोग यहाँ पे क्लीन कर सकते हैं। मतलब ये एक मल्टीपर्पज़ Vacuum Cleaner है। इसके बाद अब हम लोग बात करते हैं कि कौन-कौन से वो बातें हैं जो कि आपको ध्यान रखना चाहिए Vacuum Cleaner को बाय करने से पहले। देखिए यहाँ पे मार्केट में दो तरीकों के Vacuum Cleaner आते हैं, एक होता है सिर्फ ड्राई जो कि मेरा वाला है, और एक होता है वेट एंड ड्राई। मतलब वो अगर जैसे कि कोई भी आ, मतलब गंदी चीज़ है, जैसे कि अगर उसमें यहाँ पे लिक्विड भी पड़ा हुआ है, जैसे कि पानी अगर उसमें है, तो वो भी चीज़ वो अंदर कर लेता है वेट एंड ड्राई वाला। लेकिन जो मेरा ड्राई वाला है तो फिर आप लोग ये काम इसमें नहीं कर सकते। अगर आप लोग ऐसा करते हैं तो फिर ये ख़राब भी हो सकता है। तो फिर अपने पर्पज़ के अकॉर्डिंग आप लोग यहाँ पे ये चीज़ यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। प्लस यहाँ पे अगर प्रेशर की बात करें तो फिर जितना ज़्यादा यहाँ पे केपी होता है, जैसे कि ये वाला जो Vacuum Cleaner जो कि मेरे पास है ये 15.5 केपीए के साथ में आता है। मतलब जो इसका इसका जो यहाँ पे सक्शन पावर है, जो इसकी खींचने की जो पावर है किसी भी चीज़ को, तो वो मतलब नॉर्मल सी है, बहुत ज़्यादा अच्छी भी नहीं है, बहुत ज़्यादा ख़राब भी नहीं है। मार्केट में इससे भी ज़्यादा आपको अच्छे सक्शन वाले आपको जो Vacuum Cleaner है वो आपको देखने को मिल जाएंगे। तो जितने ज़्यादा होते हैं उतना ज़्यादा बेटर होता है। प्लस यहाँ पे जो डीबी होता है यानी कि जो डेसिबल होता है उसको भी आप लोग यहाँ पे एक बार देख लीजिएगा, जितना कम डेसिबल होगा उतना ही कम नॉइजी होगा, उतना ही ज़्यादा बढ़िया होगा। तो ये चीज़ का भी आप लोग यहाँ पे ध्यान रखिएगा। और एक Vacuum Cleaner को बाय करने से पहले आपको ये भी बताना चाहिए कि मार्केट में आपको तीन तरीकों के Vacuum Cleaner देखने को मिलते हैं। एक होता है कैनिस्टर Vacuum Cleaner, दूसरा होता है हैंड हेल्ड जो कि मेरे पास है, और तीसरा होता है रोबोटिक। देखिए यहाँ पे जो कैनिस्टर जो होता है वो थोड़े से जनरली बड़े साइज़ के होते हैं, इसमें हमको फीचर थोड़े से ज़्यादा देखने को मिलते हैं और इसमें हमको जनरली जो वेट और ड्राई वाला भी हमको इसमें ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और अगर यहाँ पे हैंड हेल्ड की बात करें जो कि मेरे पास है, इसको आप लोग जनरली यहाँ पे हाथ में लेकर के यहाँ पे सफाई करते हैं और इसमें फीचर्स भी हमको थोड़े से कम मिलते हैं और ये जनरली यहाँ पे कैनिस्टर के मुकाबले थोड़े से सस्ते होते हैं। लेकिन अगर यहाँ पे रोबोटिक Vacuum Cleaner की बात करें तो ये काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली होते हैं और जनरली जो लोग होते हैं उसको अवॉइड ही करते हैं। और जो हम लोग का काम है वो बेसिकली यहाँ पे कैनिस्टर और यहाँ पे जो हैंड हेल्ड है, इन दोनों में से किसी एक से काम चल जाता है। अगर यहाँ पे इसकी कमियों की बात करें तो देखिए यहाँ पे बेसिकली इसमें कोई मेजर कमी तो नहीं है, लेकिन यहाँ पे हमको सक्शन और ब्लोअर दोनों ऑप्शन तो मिल जाते हैं, ये तो काफ़ी अच्छी बात है। लेकिन यहाँ पे इसकी जो इंटेंसिटी होती है, इसका जो प्रेशर होता है, इसको कंट्रोल करने का हमको कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिलता। और इसके बाद अगर आप लोग इसको यूज़ करेंगे तो फिर ये पाँच से दस मिनट में इतना ज़्यादा हीट कर जाता है, इसका जो मोटर है मतलब ये जो एरिया है, तो आपको इसको बंद करना ही पड़ेगा। तो फिर मतलब ह-, जो हर एक मतलब पाँच या दस मिनट में आपको इसको एक रेस्ट देना पड़ेगा। और अब अगर यहाँ पे इसके कंक्लूजन की बात करें तो फिर मेरे हिसाब से तो ये प्रोडक्ट काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। अगर आपका बजट बहुत ज़्यादा कम है, अगर ये अराउंड आपको दो हज़ार के आसपास देखने को मिल जाता है, तो फिर आपको इसमें मोस्टली सभी फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे कि सक्शन हो गया, ब्लोअर हो गया। इसके बाद यहाँ पे जो एसेसरीज है वो भी आपको इन the box में देखने को मिल जाती हैं। तो I hope कि आपको ये वाला वीडियो पसंद आएगा, तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए अगर आप लोग मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं। मिलते हैं आप।